नमस्कार इस सब्ता बहुत सारे ऐसे घटना करम हो रहे हैं जो फिर से एक बार भारत की सियासत में खासकर चुनावी राजलीत में व्रस्टाचार के मुद्दे को केंद्र में रखने की कोशिश कर रहे हैं लेकिन सवाल यह है कि क्या व्रस्टाचार का जो मसला इसको निप्टाने की भी कोई कोशिश हो रही है एक जमाना था जब माना जाता था कि व्रस्टाचार निप्टानी के लिए भारत में लोकपाल बहुत जरूरी है लोकपाल के लिए इतना बड़ा अभियान चलाया गया ऐसा लगा कि लोकपाल आया नहीं कि व्रस्टाचार खत्म और लोकपाल बनाने के लिए जो लोक काम कर रहे थे वो इस वक्त बिलकुल खामोश हो गए लोगपाल के लिए कमेटी बन गई लोगपाल के लिए कानून बन गया पांच साल बीत गया अगर देखा जाए तो बलकि हम छे साल कहें क्योंकि लोगपाल की बात इस चुनाओ के पहले एक साल से होने लगी थी और उसके बनाने का अर्श्वासन भी आ गया था पिछली सरकार में कानूनी पहल हो गई थी लेकिन आज तक लोगपाल नहीं बना लोगपाल कोई नहीं आयाएगा और पता चला कि लोगपाल अगर बन भी गया तो क्या उसको आकाश से उतारा जाएगा अगर वो इसी धर्ती का होगा इसी समाज से आएगा इसी सियासत से आएगा इसी सरकार द्वारा आएगा तो नजाने वो कैसा लोगपाल होगा और व्रश्टाचार को कैसे वो राय हिमन्ता विश्वा सर्मा इस तरह के तमाम लोग जो इन्वाल्ट माने गए ते जिन पर गंभीर आरोप ते जिन पर पड़ताल भी एक समय चली लेकिन उनकी सारी पड़ताले मुलतवी हो गई खत्म हो गई और उनको पवित्रमान लिया गया कुछ तो इसमें ऐसे भी थे जिनको बकायदा टेलिविजन पर पैसा लेते देखा गया था लेकिन सब कुछ खत्म हो गया लेकिन जो लोग विरोध में थे जो असामती जिनकी थी उन्हें परिशान करने के लिए या उनको पकड़ने के लिए रस्टाचार का मसला उठाया गय अभी फिर दिल्ली में प्रियंका गांधी महा सचीव जो कॉंग्रेस की बनी है अभी हाल में उनके पती जो वाडरा है मिस्टर वाडरा को बकायदे एडी ने तलब किया बहुत दिनों से ये मामला चल रहा था इसके पहले राजस्तान में भी मामला चला जमीन का लेकिन कुछ जब नहीं निकला मैं ये नहीं कहा रहा हूँ रावर्ट वाडरा को डिफेंड करने किसी भी नेता का बचाओ करने का यहां तक कि राजीव कुमार जो कौलकटा के पुलिस कमिशनर है उनको उनका बचाओ करने का हमारे जैसे लोगों का कोई रादा नहीं अगर कोई गलत किया है उसे दंडित किया जाना चाहिए लेकिन सवाल इस बात का है कि यह पाँंच वर्ष यह सरकार क्या करती रही रावर्ट वर्डरा के बारे में लोकसभाद चुनाओ से पहले यह सरकार कहा करती थी कि ये जमाई बाबु जो हैं ये गरबर्ड लोग हैं इनके इनके इनसे संबंदर रती हैं इनके ये रिष्टे हैं ये गटजोड हैं लेकिन पांच वर्ष सरकार ने रावर्ट वडरा के बारे में कुछ नहीं किया और जैसे ही चुनाओ बिलकुल जो धमक रहा है बिलकुल द की रिपोर्टिंग कुछ टेलिविजन चैनलों पर भी आई उससे यासा लगता था कि जो सवाल एडी कर रहा है वो सारे सवालों की फेरिष्ट लगता है कि भारती जनता पार्टी के जो प्रवक्ता जो टेलिविजन चैनलों पर अवतरीत होते रहते हैं उनके पास पहले से उसी तरह की रिपोर्टिंग उसी तरह की कमेंट्री बाकाइदे टेलिविजन चैनलों पर आ रही थी ये बड़ी दिल्चस्प बात है ED जैसे गोपनिय एजेंसि जो गोपनियता के साथ काम करती है CBI जैसी एजेंसि अगर इनकी च्छापेमारी हो रही हो कहीं कहीं कोई पूश्टाज किसी से हो रही हो जो ROP है पहले ही भारती जन्ता पार्टी के नेताओं को कैसे मालूम हो जाता है कि क्या पुष्टाच हो रही है क्या सवालात हैं क्या मसले हैं बाकाइदा वो अपराधी तक गोशित कर देते हैं किसी व्यक्ति को संभवाए क्यों अपराधी हों मैं नहीं जानता लेकिन जब तक किसी भी दुनिया के कानून के हिसाब से जब तक आरोप साबित नहीं हो जाते हैं किसी भी लोक्तांत्रिक मुल्क के किसी भी कानून के हिसाब से किसी भी व्यक्तिकों अपरादी काना स्वैम में अपराद है लेकिन इसके लिए कोई आमाना नहीं तनिक सी अगर कोई रिपोर्ट अख्वार में मैगजीन में चप जाती है वेबसाइटों पारा जाती है जो सचाई हो जिसमें सत्य हो तो आमाना की 500 करोड का नोटिस चला जाता है ना जाने क्या क्या हो जाता है लेकिन इस मामले में कुस पी नहीं है तो मेरा ये कहना है यह जो भरस्टा चार का मुद्धा उघ रहा है ऐसा लगता है कि सका मकस Bitte सिर्फ और शुनाओ है हमने उत्तर प्रदेश में क्या देखा उत्तर प्रदेश में भी यही जैसे ही मायवती जी और अखिलेश दोनों के बीच में गटबंधन की जमीन तयार हो रही थी और जैसे ही उसकी गोशना होई उसके बाद अखिलेश व्यादों के खिलाब वेपायार होने लगे मायोती उनके भाई आनंद दोनों के खिलाब भी मोर्चेबंदी शुरू हो गई कानोनी मोर्चेबंदी तरह तरह की बातें की जाने लगी आप टीडीपी का उधारण देख लीजिए टीडीपी के नेता चंदरबाबु नायडू जब तक मोदी जी की NDA के साथ लगातार रहे तब तक कोई दिक्कत नहीं जैसे ही वह उससे हटे उनके मंत्रियों उनके सांसदों उनके तमाम नेताओं के घरों पर चापिमारी की गई बहुत सारी लोग अभी लिस्ट में हैं बहुत सारे लोगों को बकायदे सोचित किया जा रहा है कि भाई अभी भी से उधर जाओ औरना हम ये कर देंगे वो कर देंगे भारत में रस्टाचार एक ऐसा चुनावी जुन जुना बन गया है वो सब्सों अगर करप्शन करें मिडल क्लास कोई दिक्ट नहीं लेकिन वो ये चाहता है कि करप्शन के नाम पर अगर कोई बात सामने आतीutar तो सबसे अधिक रहा है वो चाहता है कि उसके घर में करप्शन तो हो लेकि अगल बगल करप्शन बिलकुल मुक्त समाज रहे यह अजीब गिरोधाबास है तो यह चुनाव के लिए आपने देखा होगा अन्नाहजारे के आंदोलन के समय जो पीछे लोग थे वो कौन लोग थे जो लोग उस पूरे आंदोलन के समय बड़ी-बड़ी गाडियां बड़े-बड़े भोज बड़े-बड़े आयोजन ब नोट-बंदी के दवरान जो जब्त किये गए नोट और जो नोट बकायदे बैंक में गए जो चीजें सामने आई उससे साप उजागर हो गया कि भारत में काला धन पकड़ने के लिए नोट-बंदी जो लागू की गई वो बिलकुल पूरी तरह विपल अवियान था नोट-बंदी के दौरान अहमदाबाद के सहकारी बैंक का जो मामले का खुलासा हुआ पता चला कि इतनी ज़्यादा रकम वहां पर जमा की गई जो पूरा स्टाफ कई महीने भी लग जाता तो शायद उसकी परताल उसकी जाँच नहीं हो पाती उसकी पूरी गिंती नहीं ह क्या जैशाह का मामला कभी जाच कभी शैबना हम जैशाह को गुनागार नहीं कह रहे हैं लेकिन सवाल इस बात का है रफाल के मुझदे पर न तो किसी एजनसी की इस समय है न किसी भी और संस्था की हैसित है जो इस तरह के मसलों को परताल के लिए आदेश कर सके यह इस्ति वजूदा सत्ता संरचना और इसको चलाने वाले लोगों पर सवाल उठाते हैं तो यकीनन रश्टाचार एक ऐसा मसला भारत की राजनीत में बन गया है जिसका मकसद सिर्फ और सिर्फ चुनावी फैदा उठाना है इसे खतम करना नहीं है क्योंकि करप्शन नारों से खतम करप्शन किसी व्यक्ति को जेल भेजने से खतम नहीं होगा जैसा अर्विंद केज्रिवाल अक्सर कहा करते थे कि जब वो सत्ता में आएंगे तो हर करप्ट को जेल भेज देंगे इसके लिए नजाने कितनी जेले बनानी पड़ेगी इसकूलों को बंद शायद करना पड़ करते जब तक एक बेहतर फंक्शनिंग डेमक्रसी को स्थापित नहीं करते तब तक करप्शन नहीं खतम होने वाला है तो करप्शन का जो जुन जुना है इस चुनाव में सिर्प इसलिए लाया गया है ताकि जो सवालात उठ रहे हैं इस सरकार पर रोजगार को लेकर इस सवालों से रोजगार के सवाल को लेकर इसान के सवाल को लेकर नौजवान के सवाल को लेकर दलित ओविसी और आदिवासी के सवाल को लेकर ये सरकार जो पूरी तरह विफल सामित हुई है इस से लोगों का ठ्यान हटाने के लिए कभी अंध राश्टरवाद की बात कभी सा प्रदाइक्ता की तरह एक अजीब बुद्दा बन गया है इसका इस्तेमाल सिर्फ और सिर्फ चुनावी है इन्हीं शक्तों के साथ इस बार इतना ही नमश्कार